इंटिंग ट्रीटमेंट ओफ गुडविल वन न्यू पार्टनर डज नाट ब्रिंग हिच शेर ओफ गुडविल इन कैश अगर एक नया पार्टनर अपने हिस्से की गुडविल कैश में नहीं लेकिया था तो उसमें क्या एंट्रे करेंगे इन ब्र टू पार्टनर शेरिंग प्रॉफिट अन लोज इन दर रेशो फू रेशो वन शेर और भी दो पार्टनर है रेशो है टू रेशो वन शेर के लिए अड्मिशन लिया जब सी ने अड्मिशन लिया तो उस तेम फरम की गुडविल थी साथ हजार पे अब सी का हिस्सा अब नोटिस कुड़ो कि सी के अड्मिशन के टाइम पर फरम की गुडविल साथ चार पे तो यह गुडविल किसकी मेनत है ए और बी कि तो किसको मिलनी चाहिए ए और बी को पर गुडविल मिलती कब है जब हम बिजनस को सोल्ड करते हैं तो उस केस में सी को भी हिसा मिले फिर हम सी की कैपिटल में से पैसा निकालेंगे और ए और बी को दे देंगे अगर हम सी की कैपिटल में से पैसा निकालते हैं तो कैपिटल क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो सी कैपिटल अकाउंट क्या होगा डैबिट होगा और देंगे किसको ए और बी को तो ए और बी कै किस रेशों में सेम सेक्रिफाइजिंग अब एक बात नोटिस करो हमने एक नए पार्टनर को पार्टनरशी फरम में अडमिशन दिया था क्यों तकि वो फरम में पैसा लेकर आए है अगर उसी पैसे को निकाल लेंगे तो इसकेस में हम उसकी पैसा में पैसा निकालाकर उसके दे डेबिट के जगा सी क्रेंट अकाउंट डेबिट करेंगे क्लियर क्रेंट अकाउंट का भी सेम प्रोसीजर है जिसे कैपिटल कम होती है तो मुसको डेबिट करते हैं सेम क्रेंट अकाउंट को डेबिट करेंगे जब क्रेंट अकाउंट क्योंगा कम होगा तो हमारी एंट्री न्यू पार्टनर क्रेंट अकाउंट डेबिट टू ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इन देर सेक्रिफाइजिंगे जहां पर हमने सी कैपिल अकाउंट डेबिट कर देंगे